जैहिंद स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल आसुतोस पांडे आल राउंडर क्लासेज में और आज हम अद इतिहास पढ़ेंगे इससे पहले हम आपको पढ़ा चुके हैं प्राक इतिहास में पासान काल के चालो पासान कल हम पढ़ा चुके हैं और अब हम सीधे अद इतिहास पढ़ेंगे तो अद इतिहास में हम लोग पढ़ते हैं आज अद इतिहास सबसे पहले करते किसे हैं तो आपको बताने कि अद इतिहास उसे करते हैं इसमें जो लिपी लिखी गई उसे पढ़ा नहीं लिखा तो गया है लेकिन इसमें पढ़ा नहीं गया है और इसके साच्च भी पूरा तत्विक इसकी जानकारी पूरा तत्विक साच्च से ही मिली है तो फिर से लिखते थे अध एतिहास कि इसमें लिखी गई लिपी को पढ़ा नहीं जा सका है लिपी को पढ़ा नहीं जा सका है पढ़ा नहीं जा सका है इसमें लिखी गई लिपी को पढ़ाने चाहिए और इसके साच इसके जो इसकी जानकारी पुरा तत्विक साच्छू से ही मिलती है प्राक इतिहास में जैसे मिलती थी उसमें भी वैसे भी से मिलती है बस उसमें बात यह थी कुछ लिखा ही नहीं गया था इसमें लिखा गया है लेकिन इसमें पढ़ा ही नहीं गया है कुल मिलाकर तो इसकी जानकारी जानकारी भी पूरा तत्विक साच्छियों से ही मिलती है पूरा तत्विक साच्छ से ही मिलती है यानि इसमें लिखी गई लिपी को पढ़ा नहीं जास रहा है उसको कोई आज तक पढ़ नहीं पये है कि क्या इसमें लिखा गया था और इसके जानकारी भी पूरा तत्विक साच्छी से ही मिलती है अब इसमें हम पढ़ेंगे सिंधू सभेता अध एतिहास में पढ़ते हैं हम सिंधू सभेता सिंधू सभ्यता वीडियो को आज बड़ा नहीं करेंगे इसके पहले का वीडियो बड़ा हो गया था यह वाला वीडियो बड़ा नहीं होगा सिंधू सभ्यता यह सभ्यता जो थी वो सिंधू नदी के ट्रट पर मिली थी इसलिए से हम सिंधू सभ्यता करते हैं सिंधु सभ्यता जो थी सिंधु नदी के टट पर मिली थी इसलिए इसे हम सिंधु सभ्यता कहते हैं तो लिखते हैं सिंधु नदी के टट पर मिली है या सभ्यता या सभ्यता इसलिए सिंधु सभ्यता कहते हैं कि इसलिए इसे सिंधू सभ्यता कहते हैं कि सिंधू सभ्यता कहते हैं और इसे हडपा सभ्यता भी कहते हैं क्योंकि जो इसकी पहली खुदाई हुए थी यह हडपा सभ्यता भी कहते हैं तो बता दे कि इसे हडपा सभ्यता भी कहते हैं इसे हडपा सभ्यता भी कहते हैं सिंधु सभेता की जो सबसे पहली जानकारी थी वो चार्स मैसन ने दिया था सिंधु सभेता की जो सबसे सबसे पहली जानकारी थी वो चार्स मैसन ने दिया था मैसन ने दिया था आक को बता दी कि सिंधु सभेता जो थी वो टेरा लाख बर्ग किलो मीटर में फैले थी स्यल्थ अब्र 1,014 हुए हुए है शिन्दू सभेता 13,00,00 वर्ग किलोमीटर बर्ग किमी में फैली थी शिन्दू सभेता 13,00,00 वर्ग किलोमीटर में फैली थी इसकी पहली खुदाई दयाराम साहनी ने किया था तो देखिए इसकी पहली खुदाई दयाराम साहनी ने किया था बता दियां को सिन्दू सभेता का जो अकार था वो त्रिभोजाकार था तो सिन्दू सभेता का अकार कैसा था तो तुर रुजा सिंधु सभेता जो थी विश्व की सबसे पहली सहरी सभेता थी क्या थी सिंधु सभेता विश्व की सबसे पहली सहरी सभेता थी सिंधु सभ्यता विश्व की सबसे पहली सहरी सभ्यता थी खहरी शभ्यता थी सिंधु सभ्यता विश्व की सबसें सभ्यता थी देखिए इसमें लिखी गई अधैतिहास में हम देखते हैं कि इसमें लिखी इनbas com लिपी को पढ़ा नहीं जा सका है इसकी जानकारी भी सिर्फ पूरा तत्विक साच्छों से मिलती है जिस प्रकार प्राग के तिहास में जानकारी पूरा तत्विक साच्छों से थी वो हड़ापा से हुई थी और सिन्दु सभेता कि सबसेपहली जानकारी चार्स मैशन ने दिया था Tag सिंदु सभेता तीरा लाख वर्म किलोमेटर में फैली थी और इसकी पहली खुदाई दयाराम सहनी ने किया था और सिंदु सभेता का जो अकार था वो त्रिभूजाकार था सिंदु सभेता विश्यो की सबसे पहले सहरी सभेता थी सिंधू सभीटास विश्व की सबसे पहली शहरी सभीटा थी और आपको बता दें कि जो सिंधू सभिटा का विकास कप तक होता रहा तो सिंधूerve के सिंधू सभ्यट semない दिवकास कि पचीस सो से है कि शत्राइस ओ कि पच्यास इसापूर्व तक होता रहा है होता रहा वीडियो को ज्यादा बढ़ा नहीं करेंगे आप लोग पहले इतना याद करें फिर अगला वीडियो हम बनाएंगे लेगिन फिर से इस वार को इसको देख लेते हैं और ये तियाज किसे क को पढ़ा नहीं जा सके लिखा तो गया है लेकिन कुछ कोई पढ़ नहीं पाया है और सिन्दूस अभेता सिंधुनदी के टट पर मिली है इसलिए से सिंदूससभेता करते हैं इसे हड़ापा सबिता भी करते हैं क्योंकि इसकी पहली खुदायी थी वह हड़ापा से हुई थी सिंधु सभेता की जो सबसे पहली जानकारी चार्ल्स मैसन ने दिया था और सिंधु सभेता 13 लाख बर्ग किलो में फैली थी हम वैसे पढ़ा रहे जो इक्जाम में आए हम वैसा कुछ नहीं पढ़ा रहे जो जिसका एक्जाम से कोई मतलब नहीं है तो फिर से देखते हैं इसके पहली खुदाई दयारामसाः ने किया था सिंदू सब्यता का का कार्थ रिभुजाकार था सिंदू सभवेता बिश्य सबसे पहली शहरी शब्यता थी सिंधूर सभयता 200 की सबसे पहली सहरी सभयता थी सिंधूर सभयता का विकास पचीछ सट्राइस सब्सक्राइब निए तो छोटे छोटे विडियो में करके हम पढ़ाएंगे और मिलेंगे अगले वीडियो में जैहिंद